कि नवासर साथियों पेपर सेवन पार्ट वन के इस वीडियो लेक्चर सिरीज में एक बर पुनह आप सभी का स्वागत है पिछले क्लास में हमने मानव अधिकार स्नरक्षन अधिनियम 1993 के सुरुवात किये जिसमें हमने बात किये थे मानव अधिकार होता क्या है पहला हम बात कि दूसरा मानव अधिकारों का उद्वा कैसे कैसे हुआ और मुखिता प्रमुख जो देश कौन से थे जहां पर इस संब्ध में प्रावधान किये गए तो इसमें इंग्लैंड आया प्रांस आया अमेरिका और भारत हम मुखिता इन चारों की हमने बात यहां पर किये और सा अधिनियम 1993 के सीधे सीधे हम इस अधिनियम के उन दो बड़े संगट्म पर चर्च करेंगे जो है पहला नंबर बन पर है रास्ट्री मानव अधिकार आयोग और दूसरा है राज्य मानव अधिकार आयोग जो सारे राज्यों में अपने राज्य इस तरफे पर काम करते हैं पूरे देश के सब्सक्राइब काम करता है राश्ट्री मानव अधिकार आयोग तो इन दोनों ही आयोगों को हम एक ही चार्ट में तुलनात्मक अध्यनिहा पर करेंगे तो आप अगर नोट्स बना रहे होंगे तो आप इसको तीन भागों मार देजिएगा पहला जो भाग वो मानव अधिकार आयोग अधिकार आयोग छीख है फिर तीसरा जो कॉलम रहेगा उसमें आप बनाएंगे राज्य राज्य मानव अधिकार यह मानव अधिकार कह सकते हैं आयोग मानव अधिकार आयोग तो यह हमने तीन तरह की कॉलम यहां पर बनाए हैं तो यहां पर आपको धियान रखना है आधार का मतलब होता है जिन आधारों पर हम क्या करेंगे अंतर यहां पर करेंगे जिनके आधारों पर यह दोनों में क्या अंतर है इसको हम यहां पर देखें हैं आधार नमबर वन तो पहला हम बात करें इसका गठन राश्टी मानव अधिकार आयोग का हम बात कर गठन गठन देखते हैं पहला आधार क्या है गठन गठन के संब्द में प्रावधान कहां पर किया गया है किसमें राश्टी मानव अधिकार आयोग राश्टी मानव अध अधिकार सरक्षण माना अधिकार सरक्षण अधिनियम 1993 यह प्रादन कहां से लिए जा रहा है तो जो हमारा अधिनियम है कौन से अधिकार है माना अधिकार Human Right Protection Act 1993 को हम अधिकार लेके न किसमें जो हमारा स्लेबस में अधिनियम सामिल किया गया है उस स्लेबस के अधिनियम से हम इसके क्या है तत्थों के यहाँ पर ले रहे हैं तो पहला तत्थे क्यार है गठन तो आप गठन कहा रहे हैं मतलब राश्ची माना अधिकार आयो को गठन इस अधिनियम के कौन से धारक अंतर्यत होगा तो इसका आंसर है धार नमबर तीन में इसमें धार तीन में और राश्ची माना अधिकार आयो का गठन होगा धार नमबर 21 में क्लियर है तो पहला आधार क्या हम लेक चल रहे हैं गठन का प्रावधान इस आयो के गठन का प्र किया गया है तो गठेन के प्रावधान है धारामर 3 में के राश्चिया और स्टेट जो है जितने राज्य है उन राज्यों में राज्य मानव अधिकार आयो गठेन के प्रावधान कौन से धाराम किया गया है 21 नंबर का धारा है जहां पर इसा वर्णन किया गया है अब दूसर द्धति क्या होगा तो यहां पर धियान रखेंगे राश्ट्री माना अधिकार आयोग जो है यहां पर केंद्र सरकार द्वारा केंद्र सरकार द्वारा इसका Establishment होगा यहां पर राज्य सरकार द्वारा राज्य सरकार के द्वारा फिर हम बात करते हैं हाँ पर तरीका क्या होगा तो बकायदा इसके लिए केंद्र सरकार क्या जारी करेगा अधिसूचना जारी करेगा अधिसूचना जारी करके और सेम यहां पर भी आएगा जारी करके ठीक है तो पहला गठन हो गया दूसरा किसके दोबार गठन के जाएगा केंद्र सरकारी दोबार गठन के जाएगा तीसरे माध्यम क्या होगा अधिसूचना जारी करके इसका क्या जाएगा यहां तो देख लिए फिर आता है इसका हेड़कॉर्टर मुख्याला कहा मुख्याला कहां पर होगा हेड़कॉर्टर तो देश की राजधानी याईनि की नएंगेू दिल्ली में पिर नएंगे का आते हैं यहां पर यह राज ज dramat राज Đानी में कि रास्ष के राजधानी में मुख्यता इनका headquarter हमको देखने के हाँ पर मिलता है फिर इसका हम बात करें पेoupe क्रेटरी कौन होगा सप्ट्री के हम बात करते हैं तो यहां पर जाष्टि मानव अधिकार के हम बात करें निहां पर होता है महासचिव जेनरल सेक्रेटरी महा सचीव होता है जो राश्ट्री मानव अधिकार आयोग के मुख्य कारेपालन अधिकारी के रोल प्ले करता है कौन सा भूमिके दिर्वान करता है यहां मुख्य चीफ एग्जेक्टिव ओफिसर सीयो के रूप में काम करेगा अब यहां पर होता है सचीव सेक्रेटरी होता है जो राज्ट्री मानव अधिकार आयोग के स्ट्रक्चर क्या होगा नेक्ट आ र सदस्तिया तो यहां ज्यादा बहुत्रे तरिक वह आप इस सच अरश्चा कहिए क्या कहां लिए नो कि अलचा अधा थां elemento इस कि कि यहां तक हो गए आगे बढ़रें यापर तो आगे हम बढ़रा हैं आपर देख़ रहें सबस्त सबसे पहले आपको ध्यान रखना यहां पर कि इसमें राश्षी मानव अधिकार आयोग में एक अध्यक्ष होगा और पांच सदस्य होगे पांच सदस्य होगे एक अध्यक्ष और पांच सदस्य होगे चीक है इसमें हम बात करते हैं एक अध्यक्ष होगा और दो सदस्य होगा अब यहां पर हम बात करते हैं कि इसमें कौन क्या क्या पद निर्वहन करता है क्या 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 पद निर्वहन तो यहां पर आएंगे नम्बर वन यहां हम देखिए क्या के सब्सक्षार पूर्व नयाधिश। सुप्रीम कोट के पुर्व मुख्य नयाधिस या अन्या या कोई अन्या या अन्या या अन्या नयाधिस 2019 के पहले केवल और केवल सुप्रीम कोट के पुर्व मुख्य नयाधिस होता था वही इस आयोक के अध्याष बनता था लेकिन 2019 में इस अधिनियम में संसोधन किया गया है जिसके अंतरगत अब सुप्रीम कोट के मुख्य नयाधिस अगर वहाँ पर उपलब्द नहीं है तो दूसरी नयाधिस को भी इसके अध्या बनाया जा सकता है कि यह तो अध्यार सदस्य में तो सदस्येम नम.1, पहला अध्यार होगए पाँच मैंaving हौन होगा तो यहां पर शुप्रीम कोट के सुप्रीक कोट के, 9-page नैधिस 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 हो या रहा हो यानि कि अभी सुप्रिमोर्ड क्या है नैधिस है 8% क्या काम कर रहा है या फिर पहले काम किया हो नेक्स सदस्य आ रहा है दूसरा दूसर सदस्य आ रहा है कौन तो यहां पर राज्य के राज्य के हाई कोट किसी राज्य के हाई कोट किसका हाई कोट के हाई कोट के मुख्य नयाधिस मुख्य नयाधिस मुख्य नयाधिस हो या रहा हो या रहा हो या रहा हो ठीक है आपर तो पहला दूसरा हो गया पिर ते ये पांच पांच सदस्य हो गया तो पहला दूसरा हो गया अब तीन कौन होंगे यहां पर ध्याँ रखना है तीन कौन होंगे तो तीन जो सदस्य होंगे ध्याँ रखना जो तीन ऐसे सदस्य होंगे जो मानव अधिकार human right मानव अधिकार विसाय के विसाय के जानकार होंगे विसाय के जानकार अनुभाव जानकार या अनुभाव वाले व्यक्ति होंगे ठीक है तो ये एक basic बाते आपको धियान रखना है सदस्य में 5 सदस्य में कौन होगे पर यहां पर सदस्यों के बारें बात के इन सब के अलावा इन सब के अलावा साथ अन्य विभिन आयोगों के पदन सदस्य इसके मेंबर होते यह कौण कौण से अन्य आ जाते हैं तो राज इस्ट्रक्शन हम देखते हैं यहां पर हम बात करते हैं तो एक अनुपाद दो यहां पर एक अनुपाद दो होंगे तो इसका अध्यक्ष कौन होगा अध्यक्ष इसका अध्यक्ष होगा ध्यान रखना हाई कोट के हाई कोट के मुख्या मुख्या न्यायद्हिस है पूर्म क्या हो इसमें आपको याद रखना है काम का हमारी बाते हैं तो हाइक पूर्व और इट कर लेंंगे एंक नूज़ी रहा हो थीक है तो यहां पर एक word आ रहे है, इसको थोड़ा संसोधन करने लेंगे, क्या संसोधन करने है यापर, तो यहां पर high quote के पूर्व नयायधिस या अन्य नयायधिस, ठीक है, अन्य नयायधिस, अब ठीक है, ठीक है, तो हाई कोट के जो पूर्वा नियाधिस रहा हो या अन्य कोई नियाधिस है उसको राज जिय मानव अधिकार आयोक का अध्यक्ष या बनाया जाएगा clear है तो यह होगा अध्यक्ष होगे अब दो आतने सदस्या तो यहाँ पर सदस्य नमर्द एक सदस एक कौन होगा तो हाई कूट के गई कोई तो यह जो अध्यायक से उसके अलावगे कोई निया धिस उसे यहone बनाया जाय प्र क्या होगा कोई का सकते है अधिवक्त कोई निया धिस है जो कहा Пон कि वोषलकोर पर आपके जीला कोट में काम किया है कितने साल तक 7 वर्षों तक काम करने को उसको अनृभव है कहां पर जीला नाया में काम करने का popular तो उसको घझा इसको थेन सब्सक्राइब और ध्यां नियायधिस हाई कोई नियायधिस हो या हम कर सकते हैं यह कौन होगा अगर हो जिला डेस्टिट कोट में कितने साल तक काम किया हो तो उसको यहां पर सदस्य बनाया जाएगा फिर एक अन्य क्या होगा तो एक सदस्य होगा सदस्य एक अन्य होगा कौन होगा तो जिनको मानव अधिकार मानव अधिकारों के जानकार ग्यान रखने वाला व्यक्ति ग्यान या जानकारी रखने वाला या इस फिल्ड में काम करके अनुभव रखने वाले व्यक्ति को इसका सदस्य बनाया जाएगा जो है तो यहां पर ज को सदस्ते हैं इनको सिंगल नमबर में राज्य का पूंछ सकता हैं तो अभल यहीं पर मैं बठा दूँ' सअन्यः इन हेलावा सेथ अन्या Ydalppika पदेन सदस से भी इसमें मेंबर होते हैं तो कौन कौन होते हैं इसमें देखें तो यहां पर आपको ध्यान रखना है साथ में कौन को राएंगे तो जार तो हमारा जो ST, SC, OBC और Minority जो कमिसन है उनके अध्यक्ष रहेंगे उनके पदिन अध्यक्ष यहां पर रहेंगे ठीक है तो यहां पर मैं सो साइड में रख रहा हूँ यहां पर कौन यहां पर होते हैं ठीक है चलो तो आज आते हैं तो इन पांचों के अलावा देखें एक अध्यक्ष पांच सदस से हो गया इनके अलावा साथ पदिन सदस्य भी होंगे कितने साथ पदिन सदस्य भी यहाँ पर होंगे कितने साथ साथ पदिन सदस्य भी होते हैं ठीक है तो कौन-कौन होंगे इसमें तो यहाँ पर देखेंगे साथ पदिन सदस्य पदिन सदस्य एक्स ओफिस्यों बुलते हैं पदिन सदर से कितने होगे साथ होंगे कौन से वाले में राश्टी मानव अधिकार आयोग में तो इन साथ में कौन होगा तो इसमें धियान रखना है आपका नैशनल स्टी कमिशन है उसका ध्यक्ष तो यहां पर स्टी स्सी ओबी सी माइनोरिट ठीक है हो गया है 4 हो गया हूँसाद उमेन महिला उमेन पांच हो गया इसके अलावा हम बात करते हैं तो राश्टी बाल अयोग और दिव्यांग जनों का जो उच्चा कह सकते हैं हाइक कमिश्णर होता है उसको मेंबर सामें नहीं हापर करते हैं तो । स्ट सी ओ बीसी तिवेएन फिर चाईड़ जैंड हो गया और फिर डृषेबर्ट सटरांज टॉपेभर आया तो रा रास्ती अनसुकित जन्जाती आयोक्यद्हक्राइड यह पीछड़ा र स्ट्रीड पीछड़ा रस्टी 되어 वर्ग आयोक्यद्हक्राइड रास्तटी महिला और दिव्यांग व्यक्तियों उसे समंद्र जो आयुक्त होता है कमिस्तर होता है वो इसके पदन सदस्य हाँ पर होते हैं तो एक दो तीम चार पांच छै और अपकर साथ तो यह आता है चार नमर पूछने आपको आता है जिद्या रखना ठीक समझ में आगा ना कौन है यह सारे सारे राश्टी आयोग के राश्टी आयोग के अध्यक्ष है राश्टी आयोग के आयोग के क्या है अध्यक्ष है यह फिर क्या है अध्यक्ष है अध्यक्ष है यह फिर और अयूक्त तो किसके आयूक्त थे दो रालत्री बालो टनरक्षण घरक्षण ऑमपर नंबर दो किसका है दिवियांग रेकतियों है ठिक और अद्ध्याओक इसके हैं तो अध्यक्ष हम बात करते हैं आपर तो अध्यक्ष आ जाएगा नैशनल राश्ट्री राश्ट्री अनुसूचित अनुसूचित जाती आयोग के राश्टी अनुसूचित जाती आयोग के तो अनुसूचित जाती है जन जाती है राश्ट्री अनुसूचित जन जा आयोग है minority है ठेक तो यह कितने हो गया तो फाइव तो पांस यह हो गया और तो यहां पर होगे हैं सब्सक्रोट से पुर्ण सब्सक्रत इसरा बताइए तो यह आप सो तो आते हैं के इन आए ओकहिंदी ports और सदस्ट्रों का यूठी करता है अपर तो इन आयोगों के अध्याइक्स्ष और सदस्यों को नियोखुति करता है कौन तो नियोखुति नेक्स आ रहे हैं यहां पर देखते नियोखुति नियोखुति कौन करता है तो राश्च्रपति नियोखुति कौन करेगा तो पहले वाले में कौन करता है राश्च्रपति करेगा पहले वाले में कौन करेगा राश् तो क्या राजीपालद्वारा था नीय। तो इनके द्वारा ध्यारतना यहां पर केंद्रStraker द्वारा एक चैन सविद्धि के निर्मांड करें जाएगा ठीक इसका अध्यक्ष और सदस्यों के लियेग चैन समेथी निर्मान की जाता है और उस चैन समीथी के दवारा जिनका नाम को निविद्शित की जाएगा उन्हीं को अध्यक्ष और सदस्य कुरूप में राश्ट्रपति उनको नियुकति के यहां पर करता है ठीक त समिति के तरीका क्या होगा तरीका क्या होगा तरीका होगा जी इसके चैन समिति क्या बनेगा चैन समिति यहां पर बनेगा सेलेक्शन कमिटी अब यहां पर भी चैन समिति यहां बनेगा चैन समिति बनेगा अब आता है कि इसमें रास्ट्री मानव अधिकार आयोग के चैन समिति में कौन-कौन मेंबर होते हैं चार नंबर स्वाल हैं पूँचा जा सकता है तो इसमें ध्याण रखना है पहले होता है PM कौन होगा? यहां पर होता है द्यान रखना पी-एम होता है अध्यक्ष इस चैन संमीति में कौन-कन होते हैं तो यहां पर ध्यान रखना कौन-कन होता है देख लेते हैं आपर तो पहला होता है प्रेंगा प्रेंग लोग सभा लोग सभह अध्यक्ष लोग सभा का speaker होगा अध्यक्ष होता है लोग सभा में लोग सभा में opposition का opposition का जो leader होता है विपक्ष का नेता होता है वो भी रहेगा फिर राज्य सभा का ठीक है राज्य सभा का उप सभापती होता है ठीक है उप सभापती होगा ठीक है उपसवपती होता है प्लस राज्यसभा में राज्यसभा का विपक्ष का आपोजिसन लीडर होता है ठीक है तो यहां पर आना है आपको पहले चैन समितिम कितने मेंबर तो दो यहां पर हो गया है दो चार हो गया पांच हो गया च्छै यह लोग यहां पर चैन समितिक मेंबर यहां पर होते हैं अब यह लोग क्या करते हैं यही लोग जो है अध्यक्ष और सरस्यों के किनको बनाया जा सकता है इनके बारे में अपना सिफारिस यहां पर करते हैं तो अध्यक्ष हो गया लोगसभा अध्यक्ष हो गया लोगसभा व नेता और ग्ताई यहां पर होता है ठीक है फिर हम बात करते हैं यहां हम बात करतें तो राज्य होते हैं पर पहला तो इस और संवितिह पहले क्या होगा एक यहां पर मुख्यमंत SiyaM cao होगा वित्गया क्या होगा अध्ध्यक्ष होगा सिर्ग Οजय होगा विद्धान सभा का इसका इसका अध्य एक्षभ होगा मason mimondi oh my godSorry legislative assembly ने विदान सवाँ का बिदान सभा में विदान सभा में विपक्ष का नेता होगा हम विपक्ष का नेता इसमें होगा 12 Ti A विदान परिसद नहीं है केवल एक सदनी है हमारा क्या विदान मंदल एक सदनी है लेकिं जिन राज्जयों क्या है विधान परिशत है ले यह इसकर दभापती और उसके विपक्ष्ष करनेता विधान तो में लोग मिलकर जो है अध्याख्ष और सदस्य किसे को बनाना चाहिए इनकी बारे में लाइक हो गया तो अब बहुत सवाल आता है कि महाद्मुर्ण को जसे को खोगा next आते हैं कारेकाल तो यहां पर आज यह कारेकाल के बात करते हैं turn over के बात करते हैं तो कारेकाल पहले था 5 साल और 70 वर्स की आयू तक था लेकिन 2019 में amend कर दिया गया है यहां पर कारेकाल जो है 3 वर्स या 70 वर्स की आयू तक ठीक किनि वर्श की आईऊतक को जो भी पहले हो जाए ठीक यहाँ पर भी सेम यहाँ पर भी सेम यानजन की क्या होगा जो अध्ययक सदस्य से बनेगा क्या कितने स्थ पुने पत्र रहेंगे लेकिन कोई क्या हो रहा है कोई अगर मां जेवओ 658 में अगर क्या बन रहा है तो मात्र दो साल तक रहेगा शिर्ट कर रहेगा आपका ठीक नहीं तो तो 3000 या फिर वरस की आयों तक पद्व में अपना बने रहेंगे參घ के फिर वुद्र नियुकिति पसरे लिपाइं रही है थे सतरे जदा बाएक वॉयारी सुँए वस्तिऎ की फास या ने कि बने अग्जाने है छाल से और अग्द से पर रहे सीट का स्टत व्य कंता मैं यह आधे तो 68 के बाद फीर से क्या सदस्स बन सकते क्या बन सकता है अगर चैन समिथी फीर से सु बनाने की सिफारिच करते राश्च पती तो यहां पर सदस्ति पात रहां पर होते हैं लेकिन द्याना रखना है एज सतर ज़्यादा उसका नहीं होना पाट नहीं तो यह पीहिसा कर्दद यहां से właściक देना पड़ाता है तो यह त्याग सब्सक्राइब किने पत्र किसको देने तियाग पत्र रेजिक नेसन किसको देंगे तो यहां पर राश्रपति को यह हैं पर कि 3 होगोडेंगे राज्यसुपाल को सियाग पत्र देंगे अब जब अध्यागिष् совitt दे दिया तो वहां पर किसको अध्याइस पर जाएगा तो अन्य सदस्ते हैं उन्हीं जो राज्य में जो राज्य मानव अधिकार आयोग है उनके अन्य जो सदस्य उन्में से किसी एक को कारेकारी अध्याशभा बनाये हां पर जा सकता है इनके द्वारा तो यह हमें देखें अब आते हैं ऐसे कौन-कौन से आधार है ऐसे कौन कौन से आधार है जिन आधारों पर ठीक है इनको पद से हटाया जा सकता है किन किन आधारों पर पर से इनको हटाया जा सकता हे उन अधारों को भी आपको देखना हाँ पर होगा जो तो नेच्ट आते हैं वे आधार में इनको पत्ध इयां पर जा सकता है तो पदावदी एमने देख लिए त्याग-पत्र डेने देख लिए अब आते हैं ने國 आये गया आपका पद से हटाये जाना प्रश और हम रखेंगी उसका यहां पहला लगा तो यह हो गया जो है तो यह अपना घ्र देदे स applies है त्याग पत्र दे देते हैं इस्तीफा दे देदैं क्या होगा वो पत् से हट सकते हैं अन्य था दोनों ही मामलों में पद से हटाया जाना, तो पद से इनको कैसे हम हटा सकते हैं, तो इसके लिए भी काफी विस्तिरित प्रावधान है, ध्यान रखने हैं आपको, पद से कैसे हटाया जाएगा, तो इसके लिए पहली बात आपको ध्यान रखना है, नमर एक, दोनों ही जगो ना दोनों जगों में कहां पर तो यहां पर अगर नेशनल नेशनल हुमन राइट कमिशन है नेशनल हुमन राइट कमिशन है तो भी और इस्टेट का है यानि इस्टेट का है इस्टेट हुमन राइट कमिशन है तो उसमें भी पद से हटाने के संबने प्रावधान यहां पर क किया तो पहला अगर जो अध्यक्ष यह सदस्य को दिवालिया घोसित कर दिया गया है तो उसको उसast पद से फटेंव सकता है जा सकता है दूसरे अध्याया रहतना अभी सट्वाणवा अधिकार आगल किया और श्चनल से लिवलपर या स्टेट लिवलपर है इसमें अध्याग्षिय सद्रेशिक पद में रहने किसी अन्य लाब के पद को धारण करता है कि सिविद कि सी अन्य पिसे अन्य लाब के लाब के पद को पद को धारण करता है धारण करता है तो उस अधार पर हटाए जा सकता है नेक्ष तीसरा ताररिक सैथिल्य आ गई है पै थिल्य आ गई है यह सारी रूप से क्या है कमजोर हो गया है तो उस अधार पर क्या है उस अधार पर भी उसको पर्त हटाए यहां पर जा सकता है ठीक है चौ किसी अपराध में किसी कोटने इसकर है किसी अपराध में सिध्ध दोस्ट ठहरा तिया गया हूं कि टहरा दिया गया हो यह बनता है जिनके अधार पतस हटाया जा सकता है इन सभी के अलावा अगर मानसीक ग्रूप से क्या है विक्रित चित है ध्यान रखना तो ये भी एक विक्रित चित्ती अधार पर भी पद से हटाया जा सकता है ठीक है पांचवा लिख सकते हैं विक्रित चित है अंसौंड माइंड है विक्रित विक्रित चित तो इस अधार पर भी पत थाए जा सकता है तो पत से हटाने का जो प्रावधान है पूँचे स्टेट और राइट कमिसनी पूँचे दोनों में पिम अधार है जिनके दहार पर अध्याश्य और सदस्यों घटाए यहां पर जा सकता है अब यहां पर आते हैं तो यह हमने क्या कि बेसिक बातें यहां पर किये अब मैंने जैसे बताया जो है कि हमारा अगर National Human Rights Commission का अध्यक्ष क्या हो जाता है समय से पहले इस्तीफा दे देता है यह उसका यहां पर राष्ट्रपति से सदस्व में से किसी एक को कार्यवाग यहां पर बनाते हैं यहां पर राज्यपाल इसको बना यहां पर सकते हैं तो देखो एक पुछिप्त जानकारी दीजिए नोट लिखिए टिपड़ी किजिए तो आप इन सारे प्रावधानों को आप जो है लाइन के अगरसने बता सकते हैं चाहें नैसनल के पूछे चाहें स्टेट के ठीक है अब हमको यहां पढ़ना रहेगा दोनों में पढ़ना रहेगा इन द पहार नमर 13 है इसमें जांच क्या क्या सकतिय होती है इनका लेक्ष किया गया है उनको भी हम एक साथ एक ही चाहें अध्यन करें ताकि चाहें स्टेट के पूछे चाहें नैसनल के आप आसाने से उसको लिख पाएंगे तो यहां तक आपको समझने में किसी पर दिक्तित नही अगर आप लिखने के प्रैक्टिस करते हैं तो कुछ संभावित सवाल और कुछ आवरेड़ी आ चुका है संभावित प्रस्न तो आप लिखने के लिए भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं इसके बारे में तो पहला सवाल अगर हम दो अंक कर देखते हैं दो अंक के लिए मानव अधिकार आयोग के गठन का उद्देश से बताईए क्या पुछता है इसा गठन का उद्देश से बताईए तो जो अधिनियम का उद्देश से है मानव अधिकार सरचन अधियम 1993 जो उद्देश से है वही इस आयोग का है उद्देश से है पहला स्वाल के दूसरा मानव अधिकार को परिभासित कीजिए अधिकार को परिभासित कीजिए या इससे आप क्या समझते हैं परिभासित कीजिए यह दूसरा सवाल दो नमबर के लिए फिर आता है जिस चार नमबर के सवाल यहां से बना सकता है चार नमबर के सवाल क्या बनाएगा तो मानव अधिकारों के मानव अधिकारों के उदभव एवं कि विकास के बारे में संचिप्त टिपड़ी किजिए ये नोट दीजिए तो ये कुछता है चार नंबर में फिर हम थोड़ा आगे चल जाते हैं आठ नंबर के लिए चले यह 15 नंबर के सम स्वाल बनाए तो चार नंबर का हो गया है लिए यहाँ से बन सकता है वो रहेगा राश्ट्री मानव अधिकार आउग आयोग पर संशिप्त टिपने कीजिए तो जब ये टिपने कीजिए पूछता है या मानाव अधिकार आयोग के तरश्णा के बाएं बताईए हैंने सदस्व बाएं बताईए तो ये आपका आठ नमबर सवाले हाँ पर बन जाता है ठीक तो ये रहेगा फिर आगे दस्त कर तो सवाले हास नहीं आता है सिदा पंदरा नमबर के पंदरा अंग का सवाल आता है कि मानाव अधिकार आयोग के सवाल क्या रहेगा सवाल रहेगा मानाव अधिकार आयोग के रश्णा बताते हुए इस्ट्रक्चर रश्णा बताते हुए बताते हुए इसके कार्यों को कार्यों सक्तियों को बतलाईए तो यह तबाल बन जाता है आपका 15 नमबर के लिए तो इनको अगर आप चाहिए लिखने कर प्रैक्टिस भी हाँ पर कर सकते हैं ताकि आपको लिखने का जो स्किल है वो भी गुरु हो क्या कि आपको बेसिक दिक्कतें आ रही है इनके बारे में भी आप लिख के प्रैक्टिस करेंगे तब ही आपको समझ में यहाँ पर आएगा जो है तो आज हमने यहां तक देखे दो हमने संगड़िंग बात किये राश्ची मानव अधिकार आयोग और राश्ची मानव अधिकार की बारे में बात किये कल हम बात करेंगे अगला जो लेक्चर उसमें बात करेंगे आकिर राश्ची मानव अधिकार आयोग के कार और सकतियां क्या है जो